Hey guys and welcome back to another video from the series Photography Terms Explained. आज इस वीडियो में मैं आपके साथ FPS, मतलब frames per second को पूरा explain करूँगा क्या होता है FPS, photography में उसका क्या use है, video में क्या use है, और थोड़े technical terms. So let's get started with this video and देखते हैं exactly FPS होता क्या है. So FPS का full form जैसे मैंने बताया, frames per second होता है. अब अगर आप कोई भी वीडियो देखते हो हैं, अभी भी आप ये वीडियो देख रहे हो, currently मैं ये 60 FPS पे शूट कर रहा हूँ, तो आप basically अभी क्या देख रहे हो, 60 images एक second में आपको दिखाई जा रही है. तो देखने में आपको ऐसा लग रहे है कि basically एक वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, बट truth ये है कि वो 60 images एक second में capture होती हैं, और आपको इतनी fast दिखती हैं कि आपको ऐसा लगते है कि proper motion हो रहा है, बट actually वो 60 images हैं. So अब सबसे पहले हम बात करते हैं कि photography में fps क्या होता है और आपको कितना fps चाहिए है. So जब आप photos क्लिक करते हो, अगर आप अपने camera के specifications देखोगे, So किसी का 9 fps होगा, किसी का 5, 6, 11, 20, 30. So जितना ज़्यादा fps का number होगा, उतनी ज़्यादा photos आप एक second में capture कर पाऊगे. So for example में पास एक camera है जो 6 fps पे shoot करता है और दूसरा camera है जो 11 fps पे shoot करता है. So जब मैं दोनों camera से shoot कर रहा हूँ, एक second में एक camera ज़्यादा images capture करेगा, थोड़ी कम करेगा. So अब यह depend करता है आपको as a photographer कितना fps चाहिए, अगर मेरा 6 fps में काम हो रहा है तो में को ज़रूरत नहीं है, एक क्या रहा है उससे ज़्यादा fps वाला camera लेने की, बट अगर आप wildlife sport से action shoot करते हो, वहाँ पे आपको शायद ज़्यादा fps काम आ सकता है. अब हम आते हैं थोड़ी technical चीज में, जहां है fps in video content जब आप बनाते हो, अब वीडियो में जैसे मैंने पताया कि आप जब एक वीडियो देख रहे हो, वो multiple photos आपको एक second में दिखाई जा रहे हैं. अब यहां पे अलग लग fps होते हैं, 24 fps, 25, 50, 60, 100, 120, then इस तरह से multiply होते जाते हैं. यहां पे आप मैं आपको एक comparison दिखाता हूँ, यह जो आप clip देख रहे हो, यह 24 fps पे shoot हुई है, और यह वाली जो clip है, यह 60 fps पे shoot हुई है. अब दोनों में major difference क्या है, कि एक वीडियो में एक second में 24 photos हैं, एक वीडियो में 60 photos हैं, जब इसको मैं normal speed में play करूँगा, जो आप motion देखोगे, उसमें 60 fps में जादा smooth motion आएगा, 24 fps में इतना जादा smooth नहीं होगा as compared to 60 fps. तो सबसे पहला जो difference है fps में, जितने जादा fps होंगे वीडियो में, उसमें आपका उतना smooth transition आपको देखेगा. So obviously, जितना जादा fps होगा आप लिए better है, because जो second use होता है fps का वीडियो को slow motion में convert करना. So for example, अगर आप 30 fps पे एक वीडियो शूट कर रहे हो, so 30 fps पे एक normal speed है, जो एक second में 100% speed पे चलेगा, उसको अगर आप slow down करते हो, 50%, 40% या इस तरह से, तो आप यहाँ पे देखोगे, इतना smooth नहीं है, बहुत jerks आ रहे हैं वीडियो में, वो ही जब मैं 60 fps को 50% slow कर दूँगा So मेरा 1 second का वीडियो 2 second में बन जाएगा, so basically क्या हो रहा है, तो 60 fps का वीडियो था, वो 2 second में divide हो गया, similarly अगर मैं 120 fps पे शूट करूँगा, तो मेरी 1 second वीडियो को मैं 4 second की वीडियो बना सकता हूँ, उसको 4 times slow करके, so जितने जादा fps होंगे, उतना जादा आप slow motion अचीव क अब एक challenge जो आता है जब आप वीडियो शूट कर रहे हो, high fps पे, specially indoors पे, वो वता है कि आपको जो shutter speed है, वो अपने fps के double रखनी पढ़ती है, तो अगर मैं 25 fps पे शूट कर रहा हूँ, मेरा shutter speed 1 by 50th of a second होना चाहिए, अगर मैं 120 fps पे शूट कर रहा हूँ, मेरे को ध्यान रख मेरा shutter speed 1 by 240, 240 तो नहीं हो पाएगा, 1 by 250th of a second रखना है, because of 180 degree shutter roll जो होदा है, वो technically मैं नहीं जाऊँगा, यह एक रूल है, कि आपकी जितनी fps है, उससे double आपका shutter speed रहना चाहिए, अब at the end आता है NTSC versus PAL का, because कहीं cameras में, यहां almost हर camera में, आपको यह option मिलेगा, NTSC format या PAL format, तो अगर मैं simply बताओं, इंडिया में और कुछ Asian countries में mostly PAL format चलता है, अमेरिका में mostly NTSC format चलता है, so इंडिया में अगर आप इंडो शूट करते हो, आपको जो shutter speed है, वो 25 या 50 fps पर रखना चाहिए, तो यहां पर मैं आपको एक सेम्पल दिखाता हूँ, अगर मैं बायचांथ 60 fps पर शूट करता हूँ, so आप देखोगे थोड़ा flickering आने लग जाता है, because यहां की जो electricity है, वो 50 hertz पर आती है, so बेटर है आप 50 या 25 fps या 100 fps या 200 पर शूट करो, इंडोस अगर आप शूट कर रहे हो, आउट्डोस इससे मतलब नहीं है, because वहां पर natural light है, electricity नहीं आ रही, then NTSC format ये बात करूँ, वहां पर जैसे मैंने बता है, usually America या इस country में आसपास की NTSC यूज होता है, जहां पर आपका 30 fps, 60, 120 fps इस तरह का preferred होता है, उसका reason ही है, कि वहां जो electricity आती है, वो basically 60 hertz पर रहती है, इसलिए preferred shutter speed है, 60 या आप 30 पर यूज कर सकते हो, 120 या 240, so यह कुछ च subscribe for more such videos, हम मिलते हैं आगे सी तरह interesting and informative videos में, तब तक take care and keep clicking.